नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel Prakash EDUTECH में। छात्रवृत्ति भेजने को लेकर अलग अलग डीडब्ल्यू ऑफिस से क्या अपडेट आ रही है, इन्हीं सारी चीज़ों पे बात करेंगे। इसके अलावा सिर्फ दो स्टेटस जो वेरीफाई होंगे रिजेक्ट होने के बाद, बाकी कोई अब स्टेटस वेरीफाई नहीं होगा। देखो जो हकीकत है उन्हीं सारी चीज़ों पे बात करूँगा। वीडियो काफ़ी इंपॉर्टेंट है, लास्ट तक कई इंपॉर्टेंट चीज़ों पे बात करने वाला हूँ, तो वीडियो में अंत तक बने रहना। वीडियो स्टार्ट करूँ उससे पहले चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो देरी कर रहे हो, सब्सक्राइब करो, जिससे कि हर छोटी बड़ी अपडेट जो है वो आप तक वीडियो के माध्यम से समय से पहुँचे। चलिए वीडियो को शुरू करते हैं और आपको सारी तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि पच्चीस हज़ार आवेदन हुए निरस्त, विद्यार्थी लगा रहे हैं विकास भवन का चक्कर। वाराणसी से अपडेट है ए और बी टी यू पी के तमाम सारे जो छात्र हैं वो लगातार डी डब्ल्यू ऑफिस जा रहे हैं और किस लिए जा रहे हैं, हम्म, करीब साठ से सत्तर हज़ार छात्रों की जो छात्रवृत्ति है वो प्रॉब्लम हुई है यूनिवर्सिटी और कॉलेज की लापरवाही के चलते उनका फॉर्म जो है वो रिजेक्ट हो चुका है, एफिलिएटेड एजेंसी का इशू दिखा रहा है। और अकेले अगर हम वाराणसी की बात करें तो पाँच हज़ार से अधिक फार्मों को रिजेक्ट किया जा चुका है। साफ साफ अगर आपको बताऊं तो अलग अलग कारणों का हवाला देकर पच्चीस हज़ार आवेदन फॉर्म निरस्त कर दिए गए हैं। प्रदेश सरकार से मिलने वाली छात्रवृत्ति के लिए विश्वविद्यालय, कॉलेजों व तकनीकी संस्थानों के करीब 1.56 लाख छात्र छात्राओं का जो फॉर्म है उसको रिजेक्ट कर दिया गया है। तो ये बड़ी जानकारी मिल रही है कि भाई देखो डाटा अभी तक अपने पास नहीं था, लेकिन हाँ छात्रों का फॉर्म रिजेक्ट हुआ है ये तो मालूम था, लेकिन डाटा नहीं था। डाटा भाई लाखों की संख्या में मतलब कह सकता हूँ कि जो फॉर्म है वो रिजेक्ट हो रहा है बेवजह, बेबुनियादी तौर पे जिसको कहते हैं। छात्रवृत्ति के लिए भेजे गए 1.25 लाख फॉर्म यानी कि एक दशमलव दो पाँच लाख फॉर्म जो है वो छात्रवृत्ति के लिए भेजे गए हैं और इन्हीं छात्रों का पैसा रिसीव होगा 20 तारीख तक इन्हीं छात्रों को। मतलब आप समझो पूरी बात क्या होता है कि भाई वेरीफाइड छात्रों का भी लिस्ट जाता है ट्रेजरी, जहां से पैसा डायरेक्टली भेजा जाता है समाज कल्याण विभाग से छात्रों के खाते में, वहां पे 1.2 लाख कह सकते हैं स्पष्ट रूप से कि भाई सवा लाख लगभग छात्रों का जो छात्रवृत्ति है वो बता दूं कि रिजल्ट को लेकर भी कई सारा अपडेट आ रहा है भाई कि रिजल्ट का इशू चल रहा है।
यहाँ पे आपको
तो ये सारा डाटा जो था वो तो भाई A K T U B T U P का था। कुछ कमेंट्स पे मैं डायरेक्टली बात करूंगा। अविनाश का कहना है कि sir P F M S response pending है, रिजेक्ट हो चुका है, उसके चलते उसके बारे में कुछ बताइए। एक भी वीडियो में आप नहीं बताते PFMS वालों के बारे में। तो देखिए रिस्पांस पेंडिंग का यही मतलब है कि PFMS से जिस दिन आपका रिस्पांस अधिकारियों को मिलेगा वो वेरीफाई कर देंगे। अब इसमें ना आप कुछ कर सकते हो ना मैं कुछ कर सकता हूँ। अगर आपका N P C Y link है, आधार लिंक है, यही दो कार्य आपके हाथ में, आप करो तो ठीक, और नहीं कर मतलब किए हो तो समस्या होगी, और किए हो फिर भी समस्या है तो भाई क्या किया जा सकता है, कोई सोल्यूशन नहीं है। इसके अलावा कई सारे छात्र कमेंट करके कह रहे हैं सर पैसा मतलब नहीं भेजा गया, आप कह रहे थे।
पैसा भेजा जाएगा। तो देखो क्या है कि डेट शीट तो आया था पंद्रह सोलह तारीख से भेजा, पंद्रह से भेजा जाएगा इकतीस तक। मैंने भाई एक दिन बढ़ा दिया, मैंने कहा सोलह से भेजा जाएगा, पंद्रह से नहीं। तो आज से भेजा जाना था। अब पैसा मैं तो भेज नहीं रहा हूँ कि मेरे पास पैसा पड़ा है मैं उठा के भेज रहा हूँ, लो भैया लो, ऐसा तो है नहीं। पैसा अधिकारी भेज रहे हैं, मैं सिर्फ आपको अपडेट देता हूँ कि ये इन्फॉर्मेशन है, ये अपडेट है, समझ गए? क्लियर तौर पे बताऊँगा। कुछ छात्र फ्रस्ट्रेट हो जा रहे हैं कि पैसा तो भाई देखो गवर्नमेंट के ऊपर है, गवर्नमेंट देना चाहेगी तो देगी, नहीं देना चाहेगी तो भाई क्या किया जा सकता है। फंड का हवाला दे देगी कि भाई फंड ख़त्म हो गया तो फिर क्या किया जाओ, कुछ नहीं कर सकते। लेकिन हाँ, पूरा प्रयास कर रहे हैं हम लोग ट्विटर के माध्यम से, जिससे भी मैं पर्सनल बात किया हूँ निदेशालय में कि भाई पैसा भेजा जाए, और कहा भी गया है कि इकतीस मार्च तक भेजा जाएगा, तो आप लोग बिल्कुल भी परेशान।
यहाँ पे आप देखिए कि।
ये कि scholarship आप रुपीज़ चौबीस सौ एंड फीस रिम्बर्समेंट जो है वो पाँच हज़ार रुपये डिस्पर्स हुआ है आधार खाते में। पंद्रह फरवरी को इनका फॉर्म वेरीफाई हुआ था। तो कुछ ऐसे भी स्टेटस हैं जो कि फॉर्म मतलब पैसा भेजा गया है भाई, रिसीव हुआ है, ओवरऑल यही निष्कर्ष मैं आपको बता रहा हूँ, दिखा रहा हूँ, समझ गए। और यहाँ पे देखिए छात्रवृत्ति भेजने को लेकर डी डब्ल्यू ऑफिस से अलग अलग बातें आ रही हैं। अब आपको मैं बताऊं तो एफिलिएटेड एजेंसी और बैंक का इशू ही दो ऐसे फॉर्म हैं जो वेरीफाइड होंगे। मॉर्निंग वाले वीडियो में भी बताया था, इस वीडियो में भी स्पष्ट रूप से बता दूं। बाकी कोई फॉर्म अब वेरीफाइड नहीं होंगे, जो रिजेक्ट हो गए सो हो गए। और अलग अलग अधिकारी कह रहे हैं कि पैसा मतलब कल से भेजा जाएगा, आज से भेजा जाएगा, कोई क्या कह रहा है बीस से भेजा जाएगा। तो भाई बीस को रख लो दिमाग में। मैं क्या कह रहा हूँ, दिमाग में कुछ मत रखो, इकतीस मार्च रखो, इकतीस मार्च के पहले मिलेगा बस। बस गवर्नमेंट अपना इरादा जो है वो नेक रखे, बेवकूफ़ ना बनाए छात्रों को, अदरवाइज समस्या होगी। क्योंकि छात्रवृत्ति ज़रूरी है हर छात्र के लिए। मैं अच्छे से समझ सकता हूँ, आप भी अच्छे से समझ सकते हो। ये बताने, ये समझाने, ये कहने की कोई ज़रूरत नहीं। तो यहीं पे आप देख सकते हो कि आर्टिकल है भाई, scholarship के आवेदन रिजेक्ट, छात्र काट रहे हैं अफसरों के चक्कर। जी हाँ, ओबीसी छात्र छात्राओं के scholarship और शुल्क प्रतिपूर्ति के बड़े संख्या में आवेदन रिजेक्ट हो गए हैं। आवेदन संख्या रिजेक्ट होने से छात्र छात्राएं काफ़ी ज़्यादा परेशान हैं। आपको सारी चीज़ें जो है वो अच्छी
देखिए scholarship से जुड़े अपडेट पानी हो तो आपको क्रोम पर सरकारी जॉब पॉइंट जो है उसको सर्च कर देना है। सरकारी जॉब पॉइंट यहाँ पे देखिए आपको पहला इंटरफेस दिख जाएगा। डायरेक्टली होम पेज पे चले आना है। यहाँ से देखिए आप लेटेस्ट जॉब वैकेंसी कई सारी चीज़ों को तो जान सकते हो। UP scholarship status दो हज़ार बाईस तेईस सिंपल सा आपको इस पर क्लिक करना है और यहाँ से क्लिक करके आपको कुछ नहीं करना है, स्क्रॉल डाउन करना है, थोड़ा सा नीचे चले आना है, जहाँ से आपको इंपॉर्टेंट लिंक्स देखने को मिल जाएंगे। तो आपका फ्रेश या रिन्यूअल जो सा भी कैटेगरी है आपको अपना स्टेटस ज़रूर से देख लेना है। अगर आपका फॉर्म वेरीफाइड नहीं है तब के केस में। इसके अलावा आप PFMS के थ्रू अपना पैसा चेक कर सकते हो। कई सारे छात्रों का कहना है सर हमारा आधार से बैंक खाता लिंक है कि नहीं, तो क्लिक here पे क्लिक करके आप अपना चेक कर सकते हो कि एन पी सी वाई के थ्रू आपका जो खाता है वो लिंक है कि नहीं लिंक है। आधार नंबर सिंपल सा डाल के ओ टी पी जाएगा और चेक कर सकते।
यहाँ पे आप देख सकते हो ओबीसी छात्र छात्राओं की scholarship और शुल्क प्रतिपूर्ति बड़ी संख्या में आवेदन रिजेक्ट हो चुके हैं। ऑनलाइन आवेदन रिजेक्ट होने से छात्र छात्राएं अफसरों के दफ्तरों में चक्कर काट रहे हैं। फिलहाल अधिकारियों ने मामले को रिपोर्ट शासन जो है वो भेज दिया है शासन को, और कहा है कि ये समस्या जल्द से जल्द सुलझाई जाए और सुलझाई भी जाएगी बिल्कुल। यहाँ पे देखिए स्पेशल जो पॉलिटेक्निक और बैचलर यानी कि ए के T O B T U P के छात्र हैं, पैरामेडिकल के जो छात्र हैं वो काफ़ी परेशान हैं। मंगलवार को परेशान छात्र छात्राओं ने जिला पिछड़ा वर्ग अधिकारी से मुलाकात की, आवेदन रिजेक्ट होने की वजह से भी पता करने की कोशिश की, यानी कि भाई उनका रिजेक्ट क्यों हुआ है ये रीज़न जानना चाहा और यूनिवर्सिटी की लापरवाही। हालांकि मैं सोच रहा हूँ कल की डेट में ट्विटर पे फिर ट्वीट करने का, कुछ लोग कह रहे थे ट्विटर पे ट्वीट करने से क्या होगा, आप फॉलोअर बढ़ा रहे हैं। तो देखो अगर फॉलोअर वाला वही फिर दकियानुसी सोच है तो फिर रखे रहो, कोई ज़रूरत नहीं है, समझ गए। और ना कोई वीडियो देखने की ज़रूरत है ना ट्विटर पे ट्वीट करने की। ऐसे आप लोगों के लिए कर रहा हूँ, ऐसे में आप लोग कहोगे फॉलोअर्स बढ़ा रहा हूँ तो भाई दिमाग ख़राब तो होगा ही ना कि मैं जिनके लिए कर रहा हूँ वही मुकर रहे हैं, जिस खाली में खा रहे हो उसी में छेद कर रहे हो, ये तो वही हाल हो गया।
मैं लोगों को
ट्विटर पे मैं छात्रों के लिए आवाज़ उठा रहा हूँ तो चाहिए कि हर किसी को रिट्वीट करे, शेयर करे, फॉलो करना हो करो या मत करो, मेरा क्या जाता है, मुझको पैसे तो मिलेंगे नहीं उसका। अब भाई फॉलो किए रहोगे तो रिट्वीट कर पाओगे, शेयर कर पाओगे, और ऐसा तो है नहीं कि भैया मैं बहुत बड़ा मतलब पैसा चार्ज कर रहा हूँ।
बाकी का यही सब।
यही सब बातें हैं और बेवजह बेबुनियादी कमेंट ना करो, एकदम होशो हवास में बता रहा हूँ। मतलब बेवजह यार फालतू का नॉनसेंस वाला कमेंट लगता है, सब पैसा नहीं, मतलब पैसा क्यों नहीं भेज रहे हैं, आप कह रहे हो आ जाएगा कल। भाई अपडेट जो मिल रही है वो मैं बता रहा हूँ, जाके कोई नोटिस उठा के देख लो। खुद भी तुम अधिकारी के पास जाओगे तो वो कह रहा है पंद्रह से इकतीस के बीच में आएगा, पंद्रह से आएगा, आप जाओगे तो कहेगा बीस से आएगा। वही बातें मैं भी बता रहा हूँ, वही आर्टिकल्स में भी निकल रहे हैं। तो पैसा मैं भेज नहीं रहा हूँ, मैं अपडेट आपको दे रहा हूँ, बस समझ गए। तो छात्रवृत्ति देना मेरे हाथ में नहीं, मेरे हाथ में होता तो हर छात्र को इसका लाभ मिलता, ये पहली बात। बाकी अधिकारियों ने कहा है कि वो दुरुस्त करेंगे फॉर्म, शासन स्तर से इस पर बात चल रही है, पैसा भी भेजा जाएगा, थोड़ा सा और इंतज़ार कर लो, पंद्रह बीस दिन और, समझ गए, जैसे इतना दिन इंतज़ार कर लिए। बाकी का जो भी अपडेट होता है वीडियो के माध्यम से मैं बताऊंगा। ट्विटर पे ट्वीट के रिगार्डिंग आप क्या सोच रहे हो आप कमेंट करके बताना, अदरवाइज़ जैसा होगा मैं कल वाले मॉर्निंग वीडियो में बता दूंगा, मे बी दोपहर के बारह बजे या फिर शाम को सात बजे। बाकी का जो भी होता है उसको हर छोटी बड़ी अपडेट को कवर करने का प्रयास करूंगा। मिलेंगे किसी नए वीडियो में किसी नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए thanks for watching. Video अगर काम की लगी हो तो शेयर कर देना। जय हिंद, वंदे मातरम।